नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास Redmi 9 Activ है या Redmi 9 है, आपके पास कोई भी फ़ोन हो, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह से अवेलेबल रैम को आप रिसेंट्स में शो कर सकते हैं। ओके, जैसे कि देख सकते हैं कि यहाँ पे आ, मेरा चार जी बी में से two point five G B जो है वो अवेलेबल है। या फिर आप इसको दूसरी भाषा में ये समझ सकते हैं किस तरह से आप मेमोरी स्टेटस को शो कर सकते हैं, या फिर आप किस तरह से Ram Usage की आप सेटिंग कर सकते हैं या शो कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सेट करने के लिए करना क्या होगा कि आप यहाँ पे कहीं भी खाली स्क्रीन पे चले जाना है और टच करके रखना है कुछ देर तक। फिर से बता दो, खाली स्क्रीन पे जाना है, टच करके रखना है। आपको यहाँ पे चले जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको मोर पे चले जाना है और मोर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे आप देखोगे तो आपको रिसेंट में एक बटन मिलता है शो मेमोरी स्टेटस। ये पहले से बंद होगा आपका, सिर्फ इस बटन को ऑन कर लेना है। जब आप ऑन कर लोगे तो आप जब रिसेंट में आओगे, कहीं भी ऐसे मोबाइल है आपका और सिर्फ ये वाला बटन क्लिक करोगे ना तो आपके जितने भी एप्लीकेशन खुले हुए होंगे वो सारे तो दिख जाएंगे, लेकिन यहाँ पे आपको ऊपर में आपका यहाँ पे यूज्ड जो रैम होगा वो पता चल जाएगा, यानी कि two point five G B available है, यानी कि डेढ़ जी बी आपका खर्च हो चुका है। तो आप क्या करोगे, कुछ एप्लीकेशंस को यहाँ से इस तरह से बंद कर दोगे। तो इस तरह से आप अपने Ram Usage को देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।